गुड मॉर्निंग सेकंड क्लास तो हम हिंदी का पाठ छः पायल का साहस नामक पाठ पढ़ रहे थे, ठीक है ना? हमने कल इसकी एक्सरसाइज की थी तो हमने सबसे पहले क्या किया था? हमने सबसे पहले शब्दार्थ किए थे कॉपी में, ठीक है ना? मैंने आपको मौखिक और लिखित क्वेश्चन कराए थे। तो आई होप कि आप लोगों ने ये शब्दार्थ, मौखिक क्वेश्चन आंसर्स और लिखित क्वेश्चन आंसर्स अपनी कॉपी में कर लिए होंगे। इसके बाद हमने एक्सरसाइज की थी। पहली एक्सरसाइज हमने खाली जगह भरो की थी, वो मैंने आपको कॉपी में करने के लिए कहा था और बाकी एक्सरसाइज को भी आपने क्या करना था, बुक और कॉपी में कंप्लीट करना था। तो इतना कार्य आपने अपनी कॉपी में कर लिया होगा। तो चलिए आज आप आगे बढ़ते हैं। तो आपकी पहले आई एक्सरसाइज है कि इनमें कौन कौन से वर्ण जुड़े हैं। तो बेटा आपने क्या करना है, इस एक्सरसाइज को अपनी कॉपी और बुक में करना है। तो पहला देखिए आप, श कैसे बनता है, क प्लस श को मिलके क्या बनता है, अक्षर बनता है, ठीक है ना। इसी तरीके से त्र है, त्र कैसे बनता है, त और रा को मिलके बनता है, ठीक है ना। तो क्या बनता है, त्र। ज्ञ कैसे बनता है, ज्ञ से ज्ञानी, हम ज जा में हलंत लगाएँगे और या तो क्या बन गया, ज्ञानी। और लास्ट है श्र, श्र कैसे बनता है, श और र को बन के बनता है श्र, श्र से श्रमिक, ठीक है ना। फिर है आपकी नेक्स्ट एक्सरसाइज है कि सही शब्द जगह पर लिखो, ठीक है ना। ये बॉक्स में बने हुए हैं शब्द, तो आपने देखना है जैसे द्य, द्य से कौन कौन से शब्द बने हुए हैं, विद्यालय और विद्या। सेकंड में क्या बना है, म, म, तो पहला शब्द है हिम्मत और सेकंड है अम्मा, ठीक है ना। थर्ड है आपका स्थ, पहला शब्द बनेगा आपका स्थान और सेकंड क्या बनेगा, स्वस्थ। तो आप इसको भी क्या करेंगे, अपनी कॉपी में लिखेंगे, ठीक है ना। अब है आपकी नेक्स्ट एक्सरसाइज है, इसमें क्या करना है, आपने का, के या की लिखकर आपने खाली जगह भरना है, ठीक है ना। तो पहला है बिजली का खंबा, सेकंड है पायल डैश भाई, तो क्या होगा, पायल का भाई। नेक्स्ट है पायल की हिम्मत और लास्ट है पायल के माता पिता। तो ये भी आप क्या करेंगे, कॉपी में करेंगे, ठीक है ना। अब है आपकी नेक्स्ट वाली है कि रंगीन शब्दों के उल्टे अर्थ वाले शब्द चुनकर वाक्य पूरे करो। उल्टे अर्थ मतलब क्या होता है, अपोजिट वर्ड्स लिखने हैं, ठीक है ना। तो आप बॉक्स में देख रहे हैं ना कि थ्री वर्ड्स दे रखे हैं, फर्स्ट है पुराने, सेकंड है नीचे और लास्ट है आपका पीछे। तो इन वर्ड्स से आपको नीचे की एक्सरसाइज को कंप्लीट करना है। तो देखो, दौड़ प्रतियोगिता में पायल आगे दौड़ रही थी, तो आगे लिखा है ना ब्लू शब्द में, तो इसका अपोजिट क्या होगा, और सब पीछे, ठीक है ना।
दीपू के पास कुछ नए नए क्या है? अपोजिट वर्ड है तो क्या है? कुछ नए का क्या हो जाएगा? पुराने कपड़े थे, ठीक है ना? चिड़िया पेड़ के ऊपर ऊपर क्या है? अपोजिट है तो ऊपर का अपोजिट क्या होता है? नीचे। तो सेंटेंस क्या बनेगा कि चिड़िया पेड़ के ऊपर और चूहा नीचे बैठा है। तो इस एक्सरसाइज को भी आप क्या करेंगे बच्चों? कॉपी में करेंगे, ठीक है ना? तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि आपने कौन कौन सी एक्सरसाइज करनी है। आपने question number three, question number four, question number five और क्वेश्चन नंबर सिक्स आपने कॉपी और बुक दोनों में करना है, ठीक है ना? तो आपको पता है ना कि आपने किस तरीके से करना है। आज की डेट डाल के और साफ और स्वच्छ राइटिंग में आप इस कार्य को अपनी कॉपी में करेंगे, ठीक है ना?